नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं Janhit Awaz. आज जो है जिस तरीके से नूपुर शर्मा को लेके जो फैसला सुनाया है आज सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है जिस तरीके से फटकार भी लगाई है नूपुर शर्मा को, और नूपुर शर्मा इतने दिनों बाद जो है अब सामने आई हैं, इतने दिनों से जो है वो हिरासत में भी नहीं ली गई थी, एफआईआर होने के बावजूद भी जो है उनकी अरेस्टिंग नहीं हुई थी, लेकिन अब जो है वो सारे सवालों के जवाब देने जो है अब सुप्रीम कोर्ट पहुंची हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उनको जो है बहुत बुरी तरह से फटकार लगी है। लेकिन उसके ही पहले जब सुप्रीम कोर्ट ने जब नूपुर शर्मा को जब बुलाया और उस जब याचिका दी थी, जो याचिका दी गई थी नूपुर शर्मा के द्वारा, अब जो जब फटकार लगाई गई तो उसके बाद जो है नूपुर शर्मा ने वो याचिका वापस ले ली है। फटकार इसलिए लगाई गई जिस तरीके से नूपुर शर्मा ने एक टीवी डिबेट में बैठकर मोहम्मद पैगंबर साहब के लिए जिस तरीके से टिप्पणी की थी, उसी के चलते जो है सुप्रीम कोर्ट ने उनको फटकार लगाई है। और फटकार लगाते हुए ये बोला है जिस तरीके से नूपुर शर्मा ने पूरे देश का माहौल ख़राब किया है, पूरे देश में जो हिंसा की घटना सामने आई है, जिस तरीके से अब पूरा माहौल जो बदल चुका है, पूरे जो लोगों की भावनाएं जो हैं भड़की हैं, भावनाएं आहत की हैं, वो एक और एक केवल और केवल एक नूपुर शर्मा के द्वारा किया गया है और नूपुर शर्मा के द्वारा ही इस देश का माहौल बिगड़ा है। और लगातार इसी तरीके से जितने भी देशों में, जितने भी जगह पर आगजनी हुई, जितना भी माहौल ख़राब हुआ और एक दूसरे के प्रति जो द्वेष पैदा हुआ, हिंदू मुस्लिम हुआ, ये सब जो है एक नूपुर शर्मा के कारण हुआ। इस तरीके की जो है टिप्पणी करने के बाद अब उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट ने बुरी तरह से फटकार लगाई, वो भी इतने दिनों बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो है इस पर जो है कुछ कहने का जो मौका दिया था उसको पहले सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन उसके बाद जो है नूपुर शर्मा पहुंची नहीं थी कभी भी यहाँ पर। और एफआईआर जो की गई थी उसके बाद उसने अपना डर भी बताया था कि किस तरीके से उसको धमकियाँ दी जा रही हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको फटकार लगाते हुए कहा कि आपको धमकियाँ नहीं, आप सुरक्षा नहीं, आप देश की सुरक्षा को ख़राब करने का काम कर रही थी मैडम। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने जो है फटकार लगाई है। लेकिन जो जस्टिस जस्टिस सूर्यकांत हैं, सूर्यकांत जी ने लगातार जो है नूपुर शर्मा को फटकार लगाते हुए बहुत कुछ बोला है और बहुत कुछ कहा है। जिस तरीके से एफआईआर, इतनी सारी एफआईआर हुई थी, उसके बावजूद दिल्ली पुलिस ने जो है नूपुर शर्मा की अरेस्टिंग नहीं की। अब जो है उन याचिका को जो है वापस ले लिया है नूपुर शर्मा ने और जितनी भी एफआईआर थी उनको स्थानांतरित कर दिया गया है, क्योंकि जिस तरीके से नूपुर शर्मा ने देश का माहौल बिगाड़ने की कोशिश की, अब जो है सुप्रीम कोर्ट का ये भी कहना है कि जिस तरीके से उदयपुर में जो हत्याकांड हुआ दो युवकों द्वारा, वो भी इसी का ही जो है हिस्सा है, इसी टिप्पणी का हिस्सा है। और इसी इस पर ही आरोप लगाते हुए जो है सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि नूपुर शर्मा की एक टिप्पणी की वजह से ही जो है उदयपुर में भी इस तरीके की हिंसा को अंजाम दिया गया है। लगातार जो नूपुर शर्मा जो ऐसी डिबेटों को बैठ के जो इस तरीके की टिप्पणी करती हैं, इसी के चलते जि, जो जितने भी जो न्यूज़ चैनल हैं वो उनको भी फटकार लगी है और नविका शर्मा के लिए भी जो है सुप्रीम कोर्ट ने बोला है ऐसे एंकर्स जो हैं वो डिबेट के लायक नहीं हैं और इस तरीके की एंकरिंग के लायक नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। और लगातार जो है फटकार लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दस पॉइंट गिनाते हुए बहुत चीज़ें बोली हैं। और सबसे बड़ा सवाल जो है अब दिल्ली पुलिस जो है, दिल्ली पुलिस के ऊपर उंगली उठाई जा रही है। दिल्ली पुलिस ने जिस तरीके से एक काम करा है सरकार के साथ मिलके, सर, सीधा सीधा जो है सरकार पर भी उंगलियां उठ रही हैं कि सरकार ने ऐसी चीज़ों को कैसे हवा दी और दिल्ली पुलिस ने ऐसी इतनी बड़ी घटना होने के बाद, ये यहाँ ये देश में एक घटना ही है जिस तरीके से मोहम्मद पैगंबर साहब के ऊपर नुपुर शर्मा ने टिप्पणी की, उसके बाद देश का माहौल ख़राब किया, उसके बावजूद इतने लोगों द्वारा और इतनी जगहों से नुपुर शर्मा के लिए जो एफआईआर हुई उसके ऊपर दिल्ली पुलिस ने क्या किया, ये सुप्रीम कोर्ट का सवाल है कि उस आखिर दिल्ली पुलिस ने उस पर क्या किया और क्या कर रही थी जब इस तरीके से देश का माहौल बिगड़ रहा था। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि वहीं नुपुर शर्मा के द्वारा एक व्यक्ति को हिरासत में ले लिया जाता है। उनका कहना है जिस तरीके से एक व्यक्ति यानी कि मोहम्मद जुबैर जो कि ऑल्ट न्यूज़ के फैक्ट चेकर हैं, मोहम्मद जुबैर को जो है उन्हीं की जो वीडियो वगैरह जो उन्होंने वायरल की थी नुपुर शर्मा की, जिस तरीके से प्रॉफिट मोहम्मद साहब पे वो टिप्पणी कर रही थी, तो उसी के चलते जो है मोहम्मद जुबैर की जो है अरेस्टिंग हो जाती है। लेकिन वहीं एक तरफ जो पूरे देश का माहौल ख़राब कर देती है नुपुर शर्मा, जो पूरे शांतिपूर्ण ढंग से पूरे देश का माहौल को बिगाड़ने का काम करती है, भावनाएं आहत कर देती है लोगों की और लोगों के अंदर द्वेष पैदा कर देती है, तो ऐसी महिला जो केवल और केवल पूरे देश के माहौल को ख़राब करने वाली महिला पर शिकंजा क्यों नहीं कसा जाता है, वहीं नुपुर शर्मा की अरेस्टिंग क्यों नहीं होती है, ऐसे ऐसे सवाल जो है सुप्रीम कोर्ट ने अब लगाए हैं। लेकिन उसी के चलते जब नुपुर शर्मा के वकील ने जब ये बात बोली कि नहीं उन्होंने माफ़ी मांग ली है, अब वो माफ़ी मांगती हैं और सबके सामने भी आ रही हैं, तो जो है सुप्रीम कोर्ट के जज हैं उन्होंने ये कहा कि हाँ इनके लिए वो भाग नहीं रही हैं तो इनके लिए रेड कारपेट जो है बिछा देना चाहिए। ऐसे ऐसे उन्होंने तंज कसे हैं सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट अब जो है गुस्से में नज़र आ रही है, लेकिन इससे पहले इतना बड़ा सवाल ये भी उठता है कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है कोई जवाब सवाल और जवाबदेही की जो है नहीं की थी, क्योंकि जब इस तरीके से माहौल बिगड़ रहा था देश का तब दिल्ली पुलिस क्या कर रही थी, तभी उसकी जो है अरेस्टिंग हो जानी चाहिए थी। शायद उदयपुर में जो ये हत्याकांड हुआ, शायद ये हत्याकांड नहीं होता। जिस आपको मालूम होगा जिस तरीके से उदयपुर में हत्याकांड को अंजाम दिया गया वो सिर्फ और सिर्फ इसी के चलते दिया गया क्योंकि जो कन्हैया लाल था उसके बच्चों ने स्टेटस पर जो है नुपुर शर्मा के समर्थन में स्टेटस लगाया था और उसी के चलते उन मुस्लिम युवकों ने जब ये देखा तभी जो है इस इस घटना को अंजाम दिया गया। तो आप सोचिए किस तरीके से नुपुर शर्मा ने एक देश के माहौल को ख़राब करने का काम किया है। कहीं ना कहीं सरकार भी जो है इसके साथ मिली हुई दिखाई पड़ती है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने लगातार जो है सरकार पे और टीवी चैनल्स पे लगातार इस आ, आ, सवाल उठाए हैं कि क्या एक सरकार जो है बैठकर इस तरीके का काम को अंजाम दे रही है। और यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि एक नुपुर शर्मा जो इतने घमंड में है वो सिर्फ और सिर्फ सत्ता के नशे में है, इसीलिए वो इस तरीके के बयानबाजी देती हुई नज़र आ रही है। तो ऐसा भी सुप्रीम कोर्ट का कहना है। लगातार जो है ऐसी टीवी चैनल्स को जो है मना करते हुए और पूरे टीवी चैनल्स और साथ में सरकार के ऊपर उंगली उठाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है। अभी फैसला नहीं आया है मगर ऐसी फटकार लगाई गई है और लगातार जो है अब याचिका जो नुपुर शर्मा ने दी थी उसको खारिज कर दिया गया है। उसी के चलते अब क्या कुछ होगा इसीलिए हम ये जानेंगे और भी अगर अगर हमें कोई यहाँ पर मिलेगा या एडवोकेट होंगे तो उनसे हम बात करेंगे। लेकिन अभी तक तो जहाँ जितना पता चला है हम वह वो सब चीज़ें आपको बता रहे हैं कि क्या कुछ रहा और क्या कुछ सुप्रीम कोर्ट ने कहा और क्या अपनी दलील देने में नुपुर शर्मा जो है यहाँ पर आई, जो इतने दिनों से गायब थी, जो कि कहीं पर भी किसी लोगों को नहीं दिख रही थी, टीवी चैनल को नहीं दिख रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि नुपुर शर्मा को टीवी चैनल्स पे आकर माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि जो और उन्होंने अब जो है माफ़ी मांगी भी है तो बहुत देर कर दी है। अब ये देर जो की गई है तो ये देर के पीछे क्या किसी का हाथ है, क्या कुछ रहा है, क्या टाइमली अगर पुलिस जो है अपना अपना काम करती और टाइमली जो है सुप्रीम कोर्ट अपना काम करती तो शायद इस तरीके की जो हिंसाएं और घटनाएं पूरे देश में हो रही हैं और माहौल बिगड़ा है तो शायद ये सब ना होता। और शायद इस तरीके से जो उदयपुर में हत्याकांड हुआ है वो उसको अंजाम नहीं दिया जाता, शायद ये सब चीज़ें होने से रुक जाता, शायद इस देश का माहौल अभी ख़राब नहीं होता। लेकिन नुपुर शर्मा की टिप्पणी से ये सब हुआ है और इसको दोषी माना जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट का ये सब कहना है। इसी के साथ देखते रहिए Janhit Awaz. मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ में पूजा, सुप्रीम कोर्ट दिल्ली।